आज लेके आई हूँ आपके लिए बहुत ही खुबसूरत और प्यारा सा एक थाल पोस का डेजाइन काफी बड़ा है और आप खुद देख सकते हैं कितना बड़ा ये थाल पोस है एक बार में पूरे कैमरे में भी नहीं आ रहा है बहुत ही खुबसूरत तीन कलर में मैंने इसे बनाया है बहुत इजी पैटन भी है तो अगर आप एक बिगनर भी है तो भी इसे एजी बना मैं आपको बता दू कि ये एक रिक्वेस्टेट वीडियो है काफी दिनों से रिक्वेस्ट आ रही थी बड़ा थाल पोस बनाने के लिए तो मैंने इसे बनाया है बहुत ही ज़्यादा खुबसूरत है इजी है प्लस तीन कलर में बना हुआ है तो लुग भी बहुत ही ज़् वीडियो में बताया हुआ है आई होप आपको ये पसंद आएगा आई होप क्या आपको ये पसंद ही आएगा अगर पसंद आ रहा हो तो प्लीज एक लाइक जरूर कर दीजेगा और कमेंट करके भी मुझे जरूर बतायेगा कि आपको ये पैटर्न कैसा लगा यहां मैंने तीन तरह का पैटर्न पूरा डबर क्रोशा पे बना हुआ है पर तीन स्टेप में मैंने इसके डिजाइन बनाई है ये देखे ये कुछ ट्रेंगल बनी हुई है फिर बटरफ्लाइ डिजाइन बनी है यहां पर रेट कलर से बहुत ही खुबसूरत सा घना पैटर्न बना रेट कलर की उन इसमें मुझे 50 ग्राम लगी है वाइट कलर की उन 60 ग्राम लगी है और ब्लू कलर की उन इसमें मुझे 30 से 35 ग्राम लगी है तो अगर आप इतना ही बड़ा बनाना चाहते हैं तो इतनी उन में आप इजिली बना सकते हैं बनाया है मैंने इससे 3 mm की क्रोशा ह से आप 10 नंबर की या 11 नंबर की क्रोशा हुक से 3-ply की उन से बना सकते हैं तो चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं आज का अपना ये वीडियो बट आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए है फ्रेंट तो फ्लीज इसे सब्सक्राइब कर और आने वाले बैल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि मैं जो भी वीडियो अप्लोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके तो चलिए फिर देर किस बात की है बना लेते हैं ये खुबसूरत सा थाल पोस्ट मैं यहां इसे बना रहे हूँ थ्री प् एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नौ, दस, दस चेन मना के जो फर्स नमर वाली चेन है इसमें अपने वर्प को स्लिप स्टिस से इस तरह से आड़ कर देंगे ओके सिंपल सिर निकाल लेना है लूप से एक, दो, तीन, तीन, तीन चेन मनाएंगे सेम इसी जगह से फिर से डालेंगे होल से एक दबा क्रोश्या बनाएंगे बट लाश्ट लूप ओवर नहीं करना है इसमें कलस्टर बना के रड़ी करना है फिर से इसी जगह से डालेंगे अगें लाश्ट लूप को ओवर नहीं क तीन चेन बनाएंगे सीम इसी स्पेस से फिर से डालेंगे डबर क्रोशा का आधा ही लूप ओवर करेंगे पूरा ओवर नहीं करेंगे एक बार हो गया दो बार और ये हो गया तीसरी बार तीन टाइम आपको ऐसे ही करना है 3 double crochet का cluster बना के ready करना है और जब 3 बार आप double crochet बना ले तो सारे loops को एक साथ over कर देंगे 1, 2, 3 और यहाँ पे 3 chain बना लेंगे Again, same process को ही repeat करेंगे तो ऐसा आपको total 8 बार करना है 3 double crochet के 8 clusters आपको इसमें बना के ready करने हैं और हर cluster के बाद 3 chain का space देना है जैसे की मैं यहाँ पे दे रही हूँ ओके फिर से यहाँ पे 1, 2, 3 इस तरह से बन के ready होगा पूरे में ऐसे ही बनाएंगे total 8 बार ऐसे ही बना के इस तरह से बना के से पूरा ready कर लिया है और अब यहाँ पे जहाँ पे आपने वक को add किया है end पे उससे आपको यह जो 3 chain का space बनाया है यहाँ पे आ जाना है और slip stitch बनाते हुए 1, 2, 3 3 chain मनाएंगे same इसी space से फिर से डालेंगे और 1 double crochet बना लेंगे 1, 2, 3 again 3 chain इसी space से फिर से डालना है और 2 double crochet बना लेनी है 1, 2 again यह जो next वाली chain है तो 2 double crochet 3 chain है और 2 double crochet बनाई है हमने यह जो next chain space है इस पे आएंगे और यहाँ पे आप देखेगा मैंने कोई भी chain space नहीं दिया है कोई chain space नहीं देना है next वाले पे आना है और इसमें बना लेंगे 1, 2 double crochet 3 chain 1, 2, 3 again इसी space से फिर से डालेंगे और 2 double crochet बनाईगे तो एक chain space से आपको 2 double crochet 3 chain और 2 double crochet बना के ready करना है इस तरह से बन के ready होगा इन दोनों के बीच में यहाँ पे कोई भी chain space नहीं लेना है तो ऐसे ही सेम प्रोसेस को repeat करना है और जितनी भी 2, 3 chain का space है उसमें आपको 2 double crochet, 3 chain और 2 double crochet बना के ready करना है और अगर एक pattern से दूसरे pattern के बीच में कोई chain space नहीं लेना है इस तरह से बना के ready किया work के end में जहां से start किया है यहां 3rd number वाली chain में अपने work को add करेंगे एक chain बना के धागे को यहीं से cut कर लेंगे इस धागे को जो आपने cut किया है उसे नीचे की तरफ कर लीजे यहां इसे पीछे तो यह हो गया हमारा पीच का पूरा part और अब यहां पर देखे का जो तीन chain का space बनाया है यहां पर मैं दूसरा भागा add करूंगी color आप अपने हिसाब से friends choose कर सकते हैं आपको जिस color में बनाना है आप उस color में बनाएं मैं यहां पर red color add करूंगी अब और अब इसमें बनाना है हमें तीन double cross या पहले सबसे पहले तीन chain बनाएंगे तीन chain से ही start करते हैं एक दो और तीन पहली तीन chain हो गई और इसके बाद बनाएंगे दो double cross या तोटल तीन double cross या बनानी है तो तीन chain हमारी पहली double cross हो गई और उसके बाद हमने दो और double cross यहां पर बना ली एक दो तीन अगें तीन chain बनाएंगे सेम स्पेस से फिर से डालेंगे और तीन double cross या बना लेंगे 3 double crochet बनाने के बाद अब next space पे आएंगे और इसमें बना लेंगे 3 double crochet, 3 chain और 3 double crochet जो 3 chain का जो space बनाया है आपने work सिर्फ उसमें ही करना है उसके बाद जो बीच का space है यहां पर कोई work नहीं करना है सिर्फ 3 chain वाली space पे ही करना है 3 double crochet, 3 chain और 3 double crochet टोटल 8 heart pattern इसमें बनके रड़ी हो रहे हैं हर राउंड में तो 8 बार यह भी बनके रड़ी होगा यहां पर हमने नीचे का फ्लार यह वाला जो है यह 8 बनाया था तो इसके बाद यह 2 double crochet, 3 chain और 2 double crochet भी 8 times बनके रड़ी हुआ है और अब 3 double crochet, 3 chain और 3 double crochet भी आपका 8 बार बनके रड़ी होगा तो जितनी भी 3 chain की space है यह सारी इन सब में आपको same pattern को repeat करते हुए end वाली space पे आ जाना है तो यह देखिए इस तरह से बनाके रड़ी किया, वाक के end में अगें जो 3rd नमर वाली हमारी chain है इस chain में अपने वाक को add कर देंगे इसके बाद वाली double crochet में एक slip stitch इसके बाद वाली double crochet में भी एक slip stitch और यह जो 3 chain का space है यहाँ पे आ जाएंगे एक, दो, तीन, तीन chain और अब इसमें total हमें 10 और double crochet बना ली है, total 11 बनेगी तीन chain को मिलाके 11 होंगी, एक, दो, तीन, दस, और यह 11, ओके यह देखिए, total 11 double crochet इसमें बनाके ready कर ली same process को ही, अब 11, 11 double crochet आपको हर 3 chain के space पे बनाना है अब इसके बाद direct दूसर तीन chain का जो space है, यहाँ पे आएंगे और इसमें बना लेंगे 11 double crochet, तो जितने भी 3 chain के space बनी हुई है, सिर्फ आपको उसमें 11, 11 double crochet बनाना है और इस round को पूरा over करना है इस तरह से 11, 11 double crochet है, जितने भी 3 chain की space है, उसमें बनाके हमें ready करना है इस तरीके का बन के ready होगा और अब इसके बाद यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5, 6, जो 6 number वाली double crochet है, इसमें crochet को डालना है और इसी जगह पे दागे को add करना है तीसरे कलर का धागा मैं यहाँ पे add कर रहे हूँ तो आप धागा अपने हिसाब से juice कर लें आपको कौन से कलर का धागा add करना है सीम इसी space से डालेंगे एक chain बनाके फिर से यहीं पे डालेंगे और एक single crochet है यहाँ पे बना लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे chain बनाएंगे अब यह एक pattern से दूसरे pattern के बीच में इस जगह पे जो space है यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे एक double crochet बनाएंगे फिर से छे chain एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और छे chain के बाद फिर से यहाँ पे six number double crochet एक, दो, तीन, चार, पांच, छे जो सबसे बीच वाली six number के double crochet है इसमें डालेंगे और इसमें बना लेना है हमें एक single crochet अगें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे chain फिर से दो pattern के बीच में डालना है और यहाँ पे बना लेनी है एक double crochet एक, दो, तीन, चार, पांच, छे छे chain और सबसे बीच वाली जो double crochet है six number वाली इसमें एक single crochet सेम प्रोसेस को ही repeat करेंगे और पूरे round को ऐसे ही over करना है एक बार single crochet, फिर double crochet, फिर single crochet, फिर double crochet बनानी है और बीच में छे, छे chain का space के end में छे chain बना के जहां से start किया है इसे single crochet में अपनी work को add कर देंगे एक, दो, तीन, तीन chain सेम ही single crochet से फिर से डालेंगे और यहाँ पे एक और double crochet बना लेंगे तो total दो double crochet यहाँ पे बना के हमें ready करनी है तो यह तीन chain हमारी पहली double crochet हो गई, उसके बाद एक और double crochet अब यहाँ पे दो double crochet बना लेंगे एक और दो एक, दो, तीन, चार, पांच फिर से 5 chain next वाली जो single crochet है इसमें डालना है और दो double crochet इसमें बनानी है एक और दो तो इस तरह से जितने भी single crochet यह double crochet जो भी बनी होई है इसमें दो-दो double crochet बनानी है और बीच में 5-5 chain का space देना है पूरे में वैसे ही दो-दो double crochet बीच में 5-5 chain का space देते हुए end पे आ गई हूँ और अब यहाँ पे वाको जो थर्ड नंबर वाली chain है इसमें अपने वाक को add कर लेंगे अगेन यहाँ से एक, दो, तीन, तीन chain मनाएंगे same ही chain में फिर से डालेंगे एक double crochet बना लेंगे दो हो गई और अब जो second number वाली है दो double crochet बनी थी तो दोनों में हमें दो-दो double crochet बना के total 4 double crochet बना लेनी है एक और दो, ओके दो हमने पहले वाले में बनाई, दो बात वाले में चार हो गई और अब यहाँ पे 4 chain बनाएंगे एक दो, तीन, चार हर बार एक chain हमें इसमें घटा लेनी है और इसके बाद वाली जो double crochet है इसमें दोनों में दो-दो double crochet बनाएंगे एक दो और दो बनाएंगे इसके बात वाली में एक और दो अगेन बीश में एक, दो, तीन, चार, चार चीन का space तो इस तरह से जितने भी डबावक रोशा बनी है इसमें आपको समय दो दो डबावक रोशा मींस एक सेट में आपको चार डबावक रोशा बना के ready करना है तो इस देखें पूरे में सेम बासे ही बना के फिर से ready कर लिया है और अब work के end में again जो थर्ड नमबर वाली chain है इसमें अपने work को हमें add कर देना है एक, दो, तीन, तीन chain बनाएंगे और जो पहली वाली double crochet means जो थर्ड नमबर chain है इसी में फिर से डालेंगे और एक double crochet इसमें बना लेंगे ओके बीच में आपके पास दो double crochet है तो इन दोनों में एक-एक double crochet बनानी है second number वाली है इसमें एक बनाएंगे जो थर्ड नमबर वाली है इसमें भी एक बनाएंगे और जो फोर्थ नमबर वाली है इसमें दो बना लेनी है तो आप फ्रेंट्स आपको इसमें ऐसी ही करना है जो पहली और आखरी डबा क्रोशा होगी उसमें आपको दो दो डबा क्रोशा बनानी है और बीच में जितनी भी डबा क्रोशा होगी उसमें सिर्फ एक एक डबा क्रोशा बनानी है यहां पे देखे मैंने 2 बनाई है लास्ट में 2 बनाई है बीच की दोनों डबाक रॉशा में 1 एक बनाई है जब आप इसके बाद वाले राउड में जाएंगे तो पहली वाली जो होगी इसमें आपको 2 बनानी है बीच की 1, 2, 3, 4 इसमें एक एक बनाएंगे और जो लाश्ट वाली है इसमें दो बना लेंगे हर बार इसी तरह से दो डबा replication बढ़ने जाएगी पहले 2 थी फिर 4 थी फिर 6 हो गई एक दो तीन चार पाँच छे इसके बाद वाले राउन में पहली और आखरी में जब आप बढ़ाएंगे 2 double crochet तो 8 हो जाएगी और उसके बाद 10 हो जाएगी सेम ऐसे ही repeat करना है और हर बार एक chain आपको घटा देनी है अब यहाँ पे 1, 2 और 3 chain बनेगी अगेन जो पहली वाली है इसमें हमें 2 बना लेनी है एक और सेम इसी प्लेस से फिर से डालेंगे और 2 हो जाएगी ओके पीच में जो 2 बची है इन में 1 बनाएंगे नेक्स्ट वन वाली में भी 1 बनाएंगे और लास्ट वाली में फिर से 2 बना लेंगे एक और दो एक दो तीन तीन चेन का इस पेस देंगे सेम प्रोसेस को ही हमें repeat करना है और ऐसे ही बनाते जाना है यह देखेगा यह कुछ इस तरह से बनके ready होगा उल्टा ट्राइंगल बनके ready होगा इसमें पहले 2 हैं फिर 4 फिर 6 इसके बाद 8 होगी उसके बाद 10 होगी और उसके बाद फिर 12 तो यहाँ पर 6 चेन बनाई थी फिर 4 बनाई है यह वाला राउंड 6 डबर क्रोशा के साथ फिर 8 डबर क्रोशा के साथ और फिर 10 डबर क्रोशा के साथ आपको बना के ready करना है तब तक बनाना है जब तक कि आपके पास एक चेन ना हो जाए तो यहाँ पर 3 है इसके बाद वाली में आपको 2 चेन बनानी है उसके बाद वाली में एक चेन बनानी है डबर क्रोशा इसके बाद आप 10 बनेगी उसके बाद 12 बनेगी तो मैं इसमें 3 और राउंड इसको मिला के 3 राउंड होंगे मेरे तो मैं उसे बना लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ कि मैंने कैसे इसे बनाया है और ये कैसा लग रहा है यहां मैंने same pattern को ही repeat करते हुए बनाया है और हर बार पहली double crochet में 2 double crochet बनाई है और आखरी वाली double crochet में 2 double crochet बनाई है और बीच की जितनी भी हैं देखेगा इसमें सिर्फ एक एक बनी हुई है तो 6 chain से हमने start किया था फिर 5, 4, 3, 2, 1 और अब यहां भी मैंने दोनों patterns के बीच में सिर्फ एक एक chain बनाई है इस row में आपको same इसी color से अभी work करना है work को add करने और जितनी भी double crochet बनी हुई है उन सब में हमें एक एक double crochet बना के ready करना है इस round में double crochet को बढ़ाना नहीं है तीन chain जहां पर add किया है उसके उपर तीन chain से ही start करेंगे अभी तक यहां से एक और बनाते थे बस इस बार नहीं बनाएंगे जो उसके next one वाली double crochet है उसमें एक double crochet बना लेंगे ओके दोनों अलग अलग बनानी है जितनी भी double crochet है उनमें हमें एक double crochet बना लेनी है और मैं बता दूँ आपको यहां पर end में मेरे पास एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, आठ, नौ, तस टोटल दज double crochet लास्ट में बची हुई है लास्ट में बन के रेडी हुई है तो अब इन दज double crochet में एक एक double crochet बना के रेडी करेंगे एक double crochet हमें बीच वाल स्पेस पे बनानी है जो एक चिन का स्पेस था वहाँ पे एक double crochet बना लेनी है और फिर से जो 10 double crochet है इसमें एक एक double crochet बनानी है तो simple pattern है पहले 10 double crochet जो बनी हुई है 10 double crochet उसमें बना लेनी है और फिर बीच में एक चिन का जहाँ स्पेस है वहाँ पे एक double crochet बनानी है कहीं भी कुछ भी बढ़ाना नहीं है सिर्फ ड़बर ग्रॉशा फिर बीच वाले स्पेस में इसमें भी पूरे में बनाएगे दषट भॉशा यह जो बीच में एक चेन का स्पेस है यहां पे एक डबर ग्रॉशा बनाएँगे पूरे में ऐसे बना के इसे पूरे में बना के सेम वैसे ही रेड़ी कर लिया है जितनी भी एक एक चेन का स्पेस थी उसमें भी एक रबर क्रॉशा बना ली है वक को थर्ड नमबर वाली चेन पर एड़ करेंगे और एक चेन बना के यहां पर धागे को हमें कट कर लेना है और अब इसमें अगेन वाइट कलर का धागा एड़ करना है तो किसी भी एक रबर क्रॉशा में यहां पर वाइट कलर वाला धागा जो है उसे एड़ कर लेंगे इस जगह पर add करेंगे धागी को add करने के बाद इसी same space से पहले तीन chain बनाएंगे as a double crochet और इसके बाद तीन और chain बनाएंगे space के लिए ओके total 6 chain बनाई है इसके बाद एक दो दो double crochet skip करेंगे और third number वाली में work को add कर देंगे एक दो थर्ड नमबर वाली में add करना है यह है मेरी third number वाली इसमें add करेंगे ठीक है फिर से एक दो तीन तीन chain एक दो double crochet skip करेंगे और third one वाली में इसे double crochet से add करेंगे एक दो तीन तीन चेन फिर से एक और दो दो छोड़ देनी है और जो थर्ड नमबर वाली तीसरी वाली है इसमें एक डबा क्रॉश्या बनानी है ओके एक दो तीन अगेन दो इसकिप करके तीसरी वाली में डबा क्रॉश्या बनाएंगे सेम प्रोसेस को ही continue करते हुए इस पूरे राउंड को ऐसे ही ओवर करते हैं और अब वक के end में जो थर्ड नंबर chain है यहां पर छे chain बनाई थी तो एक दो तीन ही जो तीसरी नंबर वाली chain है थर्ड नंबर वाली chain में वक को एट कर देंगे ओके एक दो तीन तीन चेन सेम इसी स्पेस से फिर से डालना है और यहां पर एक डबाप रोशा बना लिनी है दो डबाप रोशा हो गई एक दो तीन फिर से तीन चेन बनाएंगे सेम इसी जगह से फिर से डालेंगे और एक और 2 2 double crochet, 3 chain और 2 double crochet बना के ready कर ली इस वाले block को हमें skip कर दिनना है इसके next वाला जो block है ठीक है, यहां पे double crochet के उपर बनाई है बट अब बनाएंगे block पे next block को skip करेंगे उसके बाद वाला जो block है इसमें बना लेनी है again same, 2 double crochet, 3 chain और 2 double crochet 1 और 2 फिर से इसके बाद वाला जो ब्लॉक है इसे स्कराविब करेंगे और इसके बांड़ी जो डब्ल ग्नुम है इसमें बनाझे 2 डब्ल ग्रोश के चाश्च वंपर बनाना है और एक बीधर ब्लोक में bनाना है इसे वेक्स हायी किरे रडी होगा यहाँ पर बनाएंगे 2 double crochet, 3 chain और 2 double crochet तो देखें यहाँ पर एक बार मैंने double crochet के उपर बनाया next block को skip करके block में बनाया है फिर से next block को skip करके उसकी वाली double crochet पर बनाया है और अब double crochet के बाद बनाना है हमें block में तो इस block को skip करेंगे next वाले block में 2 double crochet 3 chain और 2 double crochet बनाएंगे same process को ही repeat करते हुए पूरे round को हमें ऐसे ही over करना है एक बार block skip करके block में बनाएंगे और दूसरी बार block skip करके double crochet में बनाएंगे इस तरह से बनाएंगे यहाँ पे double crochet पे बना उसके बाद block में फिर block skip करके double crochet पे फिर block skip करके block पे अब यहां पे block skip करके double crochet पे बनाएंगे same process को repeat करेंगे पूरे round को ऐसे ही यह round भी पूरा बनके ready है और अब यहां पे हमें बना लेना है third number वाली chain पे अपने work को add करना है next वाली जो double crochet है इसमें एक slip stitch बनाएंगे और इसके बाद जो तीन chain का space बनाया है यहां पे आ जाएंगे okay फिर से 3 chain same space से डालेंगे एक double crochet इसी जगह से फिर से डालना है एक और double crochet तो अब यहां पे बन गई है एक दो और तीन double crochet एक दो तीन तीन chain का ही space देना है फिर से इसी जगह से डालेंगे और तीन double crochet बना लेंगे यहां पे जए एक दो और तीन ओके तीन double crochet तीन चेन तीन double crochet next बाले जो chain space है बीच का skip करेंगे next बाले chain पे आएंगे और यहां पे बना लेने हैं तीन double crochet तीन chain और तीन डबा क्रॉच्या तो जितनी भी तीन chain की space बनाई है वहीं पर हमें work करना है जैसे नीची जब red color से बनाया था हमने तो same ही design को बनाया था एक बार 2 double crochet, 3 chain और 2 double crochet बनाई थी उसके बाद वाले round में 3 double crochet, 3 chain और 3 double crochet तो यह जितने भी chain space है यह वाली इन सब में आपको ऐसे ही 3 double crochet, 3 chain और 3 double crochet बना के ready करना है तो यह same यह वाला pattern है जो हमने यहाँ पर बनाया है और इसके बाद हमने यहाँ पर 11 double crochet बनाई है तो इस round को बनाने के बाद next round में आपको इसमें 11 double crochet बना के ready कर लेना है तो same यह दोनों जो red color से round बने हुए हैं 3 double crochet, 3 chain और 3 double crochet और 11 double crochet का, same इन ही दोनों round को आपको यहाँ पर repeat करना है यह round मैंने बता दिया है 3 double crochet, 3 chain और 3 double crochet इसके बाद आपकी जितनी भी 3 chains की space ready होगी वहाँ पर आपको same ऐसे ही 11-11 double crochet बना के ready करनी है जैसे आपने इसमें बनाया है अगर आपको कहीं भी confusion हो रहा है तो आप back जाके फिर से यह red वाला section फिर से देख लिजे तो clear हो जाएगा कि यहाँ पर कैसे बनाना है तो इन दो round को बना के ready कर लेती हो फिर आगे बताती हो कैसे बनाना है पूरे में same वैसे ही जैसे आपको बताया था same वैसे ही बनाया है और तीन double crochet 3 chain 3 double crochet बनाने के बाद जो इसके बाद की next round है उसमें मैंने 11-11 double crochet same ऐसे ही बनाई है जैसे नीचे बनाया था और अब ये इतना बन के ready है पूरा आधा बन चुका है ये अगर आप इसे इतना ही बनाना चाहते हैं मिंज छोटा तालपोस बनाना चाहते हैं तो यहीं पर end कर दें इसके बाद ना बनाए अगर आप इससे और भी बड़ा बनाना चाहते हैं क्योंकि डाला चट वगरा में डालने के लिए अकसर करके request आती है तो इससे बड़े थालपोस की जरूरत होती है तो उसे बनाने के लिए अब आपको यहाँ पर क्या करना है सेम ऐसे ही जो six number वाली double crochet है इसमें धागे को add करना है और अब यहाँ पर मैं red color के धागे को add यहाँ पर six number वाली double crochet पर धागे को add कर लिया है और अब यहाँ पर एक chain बनाके सेम इसी space पर एक single crochet बना लेनी है एक, दो, तीन, तीन chain बनाएंगे और यह वाला जो दो pattern के बीच का space है यहाँ पर crochet को डालेंगे और एक double crochet बना लेंगे एक, दो, तीन, तीन chain अगें जो six number वाली double crochet है इसमें crochet को डालेंगे और यहाँ पर एक single crochet तो जैसे नीचे बनाया था सेम वैसे ही बनाना है तीन, तीन chain बनाते हुए एक बार double crochet बनानी है और एक बार single crochet दोनों pattern के बीच का जो space है यहाँ पर double crochet बनेगी और जो six number वाली हमारी double crochet है वहाँ पर single crochet बनेगी सेम प्रोसेस को repeat करते हुए पूरा round बन के ready है और अब end में जहाँ से start किया है single crochet बनाई थी तो उसी में अपने work को हमें add कर लेना है इसके बाद यहाँ पर बनानी है एक, दो, तीन, तीन chain और seam यह देखे जो single crochet जहाँ पर add किया है इसी space पर डालेंगे और एक और double crochet बनाईगे एक chain बनाईगे, same इसी space से फिर से डालना है और एक और double crochet बना के ready कर लेनी है तो दो डबा क्रोशा एक चेन और दो डबा क्रोशा मैंने यहाँ पर बना के रेडी की है इसके बाद ज़स्ट इसके बगल वाली जो डबा क्रोशा बनी हुई है एक सिंगल क्रोशा पर हमने बना लिया है अब डबा क्रोशा पर आएंगे और सेम इसमें भी दो डबा क्रोशा एक चेन और दो डबा क्रोशा बनाएंगे एक और दो ओके फिर से सिंगर क्रोशा पर आएंगे यह जो सिंगर क्रोशा है इस पर आएंगे और दो डबा क्रोशा एक चेन और दो डबा क्रोशा तो जितनी भी single crochet य्य double crochet बनी हुई है इन सब में आपको 2 double crochet 1 chain और 2 double crochet बनाके ready कर लेना है इस तरह से बनके ready होगा सब में ऐसे ही बनेगा 2 double crochet 2 double crochet 1 chain य्य पर double crochet में यप लित बनाके? रोण को आइसे ही हमें एपने बने की ready है सेम वैसे ही बना लिया है इस round में आपको अपने work में थोड़ी सी curling लगेगी बट उसके लिए परिशान होनी की ज़रुवत नहीं है अब आगे चलके ये curling पूरी खतम हो जाएगी और यहां पर देखेगा तीन तीन स्री नंबर वाली chain में अपने work को add करेंगे next one वाली में एक slip stitch बनाएंगे और यह जो chain space बनाया है एक chain का इसमें आएंगे और एक slip stitch इसमें बनाएंगे same process को फिर से continue करेंगे तीन chain same इसी जगह से डालेंगे एक double crochet तो यह दो double crochet हो गई एक chain same इसी space से फिर से डालना है और दो double crochet बना लेनी है तो इस तरह से आपको टोटल चार round बना के ready करने है जिसमें आपको हर एक chain के space में दो double crochet एक chain और दो double crochet बनाना है जब आप इसी तरह से same ही pattern को चार बर repeat करेंगे तो आपका work की जितनी भी curling है वो पूरी से ready करने है बट अगर आपको अपना work tight लग रहा है तो आप एक chain की जगा दो chain का space इसमें दे सकते हैं लेकिन जब तक work tight नहीं हो रहा है तब तक एक chain से ही continue करें और इसमें चार राउंड बना के ready कर लें तो मैं इसमें पूरे चार राउंड बना लेती हूं दो डबक रोशा एक चेन और दो डबक रोशा से फिर आपको आगे बताती हूं कि इसमें क्या करना है हर बार आपको सिर्फ एक chain के space में ही work करना है ये round बनाएंगे वह को add करेंगे फिर से work में कहीं भी इसमें curling नहीं है बड़ आपके work में अगर curling आ रही है तो आप एक round और बना सकती है मैंने इसमें total पांच round बनाए है एक दो तीन चार पांच और सेम ही process पे बनाया है कहीं भी कुछ भी change नहीं किया है इसमें मैंने दो डबक रोशा एक चेन और दो डबक रोश इसमें अपने दागे को अद करके सबसे पहले यहां पर हमें बना लेनी है पहले 3 chain 1-2 और तीन और इसके बाद 2 chain 3 chain एज आज डबक रोशा इसमें एक double crochet बना लेंगे फिर से दो chain बनाएंगे और जो बीच में space है दो pattern के बीच में देखेगा हलका सा space दिख रहा होगा यहां पे बनाएंगे एक double crochet again दो chain और same एक chain वाले space में एक double crochet तो इसी process को आपको पूरे में repeat करना है दो दो chain बनाके दो chain बनाना है, एक बार बीच में उसको add करना है means double crochet बनाना है, फिर से दो chain बना के एक chain के space में same process को continue करके पूरे round को बना लिया है और work के end में दो chain बना की जो third number वाली chain है इसमें अपने work को add कर देंगे यहीं से एक, दो, तीन तीन chain बनाएंगे, same space पर डालेंगे एक double crochet बनाएंगे और आप यहां पे सिरफ दो chain बनानी है ऊचे, दो double crochet हो गई, दो chain इसी जगह से फिर से डालना है और दो और double crochet बनानी है, एक दो, तो यहां अमने 2 double crochet, 2 chain और 2 double crochet बनाई है इसके बाद वाला जो double crochet है उसे skip करेंगे उसके बाद वाली do double crochet है इसमें, अगेन दो double crochet, दो chain और दो double crochet बनाएंगे ज़ेंगे से दआलेंगे और दो double crochet बना लेंगे अगें नेक्स वाले double crochet को skip करेंगे इसे छोड़ देंगे और इसके बाद वाली जो double crochet है इसमें 2 double crochet, 2 chain और 2 double crochet बना लिए तो same process को ही continue करेंगे पूरे round को ऐसे ही over करेंगे तो यहां हमें यह वाला pattern बना के ready करना है 2 double crochet, 3 chain और 2 double crochet हमने यहां बनाई थी उपर सिर्फ हमने एक chain कम कर दी है 2 double crochet, 2 chain और 2 double crochet की है इसके बाद वाले round में आपको 3 double crochet, 2 chain और 3 double crochet बनानी है यहां 3 chain थी यहां पर सनवे दो double crochet रजले हैं और में बताओंगे आपको इसे में double crochet इतने fel करनी है यह वाला round और यह वाला round, यह 2 round बनाखे ready कर लेना है पहला round, 2 double crochet, 2 chain से बन और इसके बाद वाला round 3 double crochet, 2 chain और 3 double crochet यहां पूरा round बना थी कर लिया है यहां से वर को स्टार्ट किया है यहीं पर थर्ड नमबर वाली चेन पर वर को एड करेंगे और यह जो बीच में स्पेस दिख रहा है इस जगह पर एक सिंगल क्रॉश्या बना लेंगे कि यह चेन स्पेस है अब यहां पर वर करेंगे और टोटल इसमें 11 डबर क्रॉश्या बनाएंगे एक कि दो कि तीन कि चार कि पांच कि छे साथ आठ ग्यार नहीं स्वरी 9 डबर क्रॉश्या इसमें बनानी है 11 डबर क्रॉश्या हमने नीचे बनाए थी इस वाले राउड में सिफ 9 डबर क्रॉश्या बनानी है और इन दोनों के बीच में जो इस पेस दिख रहा है यहां पर अगें वरक को हमें सिंगर क्रॉश्या से एड कर दिना है ओके तो यह लोग आएगा वरक का फिर से यहीं से जो दो चेन का स्पेस है यहां पर आएंगे और नौट डबर क्रॉश्या यहां पर बना देंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और नौट डबर क्रॉश्या बना के यह वाला जो इस पेस है दो पैटर्न के बीच में जो इस पेस है यहां पर आपको वाको एट कर देना है तो सेम प्रॉश्या को ही रिपीट करना है नौट डबर क्रॉश्या बनानी है और उसको सिंगर क्रॉश्या से दो चेन के बीच के स्पेस में एट कर देना है और यहां पर जो डबर क्रॉश्या बनानी है वो आपको इन दो चेन के पूरे में ऐसे ही बना के नौन और डबल प्रॉशा बनाई है और सेम उसी पैटर्न को रिपीट किया है और अब ये पूरा थाल पोज बनके रेडी है ये देखिएगा इसका पूरा लुक आपको ये पसंद आ रहा हो का पसंद आए तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा मैं मिलूँगी आपसे कुछ नए आइडियास के साथ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई थाइंक यू एंड हैव नाइस दी